सॉर्ट। सॉर्ट का मतलब होता है रोज़ को किसी विशेष क्रम में जमाना। मतलब ये कि जैसे हमारे पास 12 स्टूडेंट की लिस्ट है और अगर मान लीजिए लिस्ट बहुत बड़ी होती है और इसमें से इंडिविजुअली किसी स्टूडेंट का रिकॉर्ड हमें चेक करना है, उसके मार्क्स देखना है, तो फिर हमें उससे, उसे ढूँढने के लिए सारी लिस्ट को पढ़ना पड़ेगा और ढूंढना पड़ेगा। इसमें भी बहुत मेहनत लगेगी। लेकिन अगर ये सारा डेटा हम एक अल्फ़ाबेट के क्रम में अरेंज कर दें तो किसी भी स्टूडेंट के नाम को ढूंढना आसान हो जाएगा। तो जैसे अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं, सबसे पहले यू से उषा नाम है, फिर ए से अजय नाम आ गया, फिर वी से विजय, फिर पी से प्रदीप आ गया, फिर बी से बबीता आ गया। मतलब कि स्टूडेंट के नाम जो हैं वो रैंडम है और इनको मैं अल्फ़ाबेट के बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में अरेंज करना चाह रहा हूँ। तो इसके लिए मेरे पास तरीका है सॉर्ट। सॉर्ट पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक सॉर्ट का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और यहाँ पर हमसे पूछेगा सॉर्ट बाय, मतलब आप किसके अनुसार इसको सॉर्ट करना चाह रहे हैं। तो सीरियल नंबर के स्थान पर हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं स्टूडेंट नेम। मैं चाहता हूँ कि स्टूडेंट नाम, स्टूडेंट नेम के अकॉर्डिंग सारा डेटा अरेंज हो जाए। तो स्टूडेंट नेम सेलेक्ट किया और यहाँ पर पूछ रहा है जिस फील्ड को सेलेक्ट किया है उसमें कोई नॉर्मल टेक्स्ट है या कोई नंबर्स हैं या फिर डेट है। तो ये नॉर्मल टेक्स्ट हमने टेक्स्ट ही सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद इस डेटा को हम किस क्रम में रखना चाह रहे हैं, असेंडिंग मतलब कि बढ़ते क्रम में, मतलब पहले ए से आने वाले नाम, फिर बी, फिर सी, फिर डी से लेकर जेड तक, या फिर डिस असेंडिंग मतलब कि उल्टे क्रम में, यानी कि पहले जेड से आने वाले नाम और इस तरह से ए तक। तो हम इसे असेंडिंग करना चाह रहे हैं और ओके। तो ओके करते ही देखिए पहले ए से आने वाला नाम अजय, फिर बी से बबीता, फिर सी से चेतन, और इस तरह से ए से जेड तक सारे नामों की लिस्ट अरेंज हो चुकी है। ठीक है, और यहाँ पर सीरियल नंबर भी आपको दिख रहा है चेंज हो गए हैं इन नामों के अनुसार, सभी के मार्क्स भी उनके साथ में अरेंज हो गए होंगे। ठीक है, अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई हो तो मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ और एक बार फिर से हम इसको करते हैं। मैं बबीता के मार्क्स को सिलेक्ट करके हाईलाइट कर देता हूँ और ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि जब नाम सॉर्ट होंगे और सारे नाम ऊपर नीचे शिफ्ट होंगे तब बबीता के जो मार्क्स हैं वो बबीता के साथ में ही जाएंगे या फिर यहीं रह जाएंगे, ये हम चेक करने वाले हैं। तो हमने फिर से सॉर्ट पर क्लिक किया, स्टूडेंट नेम, असेंडिंग और ओके। तो देखिए सारे नाम अल्फ़ाबेटिक आ चुके हैं, पहले ए से अजय, बी से बबीता, सी से चेतन और जेड तक। और बबीता के जो मार्क्स थे वो आपको उसके साथ में ही आते हुए दिख रहे हैं, मतलब कि स्टूडेंट नेम का कोई नाम ऊपर नीचे जा रहा है तो उसके साथ में उसकी रो का पूरा डेटा भी उसके साथ में ही शिफ्ट होगा। ठीक है, फिर से हम करके देखते हैं एक बार सॉर्ट। हम अगर हिंदी के मार्क्स के अकॉर्डिंग इसे सॉर्ट करना चाह रहे हैं, मान लीजिए हिंदी के टीचर ने कहा कि जिन बच्चों के हिंदी में मार्क्स सबसे कम है उन बच्चों की एक्स्ट्रा क्लासेस रहेंगी और जिनके सबसे अच्छे मार्क्स हैं, सबसे ज़्यादा मार्क्स हैं, उन बच्चों को रिवॉर्ड मिलेगा। तो हम हिंदी के अंकों के अनुसार इस Table को अरेंज।
करना चाह रहे हैं। तो मैंने किसी एक सेल पर क्लिक किया, सॉर्ट पर क्लिक किया और यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है हिंदी। तो हिंदी सेलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर नंबर आ गया है, क्योंकि हिंदी वाले कॉलम में सिर्फ नंबर है। और इसको बढ़ते या घटते क्रम में रखना है तो हम बढ़ते क्रम में रखना चाह रहे हैं, और डिसअसेंडिंग अगर कर देंगे तो घटते क्रम में आएगा। डिसअसेंडिंग करके देखते हैं। ओके करते ही हिंदी में सबसे ज़्यादा मार्क्स कौन से हैं, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम से लेकर सबसे कम मार्क्स किसके हैं वहाँ तक ले गया। असेंडिंग मतलब बढ़ते क्रम में और डिसअसेंडिंग मतलब घटते क्रम में, ठीक है। और किसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अगर हमें अरेंज करना हो तो यहाँ पर वो सब्जेक्ट या वो फील्ड सेलेक्ट कर लेंगे और असेंडिंग या डिसअसेंडिंग कर लेंगे और ओके कर देंगे। तो हमें, हम इसे फिर से सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग अरेंज कर लेते हैं। सीरियल नंबर असेंडिंग यानी कि बढ़ते क्रम में और ओके। तो सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग ये सारा डेटा फिर से सॉर्ट होकर आ चुका है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल को एक्टिव कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिल जाए। धन्यवाद।